दोस्तों, अगर आपके भी फ़ोन से फ़ोटो डिलीट हो गया है और आप उसको रिकवर कर कर के थक चुके हैं, फिर भी रिकवर नहीं हो रहा है, तो आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जहां से आप जो है डिलीट हुए हर एक फ़ोटो को जो है रिकवर कर सकते हैं और उसके लिए कोई भी अलग से जो है ऐप डाउनलोड नहीं करना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, बिना किसी ऐप डाउनलोड किए आप डिलीट हुए फ़ोटो को ला सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको ये वीडियो देखना होगा। अगर आप ये वीडियो देख लेते हैं तो बिल्कुल आप डिलीट हुए फ़ोटो को हंड्रेड परसेंट जो है वापस ला सकते हैं। जब देखोगे ना तो आप जो है दोस्तों यहाँ पे चौंक जाओगे, आप जो है फ़ोटो देख के जो है हैरान हो जाओगे कि मेरा डिलीट हुआ फ़ोटो जो है बिना किसी ऐप का जो है कैसे जो है रिटर्न हो रहा है। तो काफ़ी कमाल का वीडियो होने वाला है, काफ़ी कमाल का ट्रिक होने वाला है। वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किए तो यहाँ से आप लोग लाइक कर दीजिएगा, शेयर पर टच करके इसको दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप पे शेयर कर दीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिएगा। नीचे कमेंट बॉक्स में यहाँ पे माई फोटो लिख के आप लोग जरूर भेजिएगा। इससे क्या होता है कि जो भी लोग आप यहाँ पे कमेंट करते हैं पता चलता है कि आप लोग चैनल को फुल सपोर्ट कर रहे हैं। अब दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते बताते हैं कि डिलीट हुए फोटो को आप बिना किसी ऐप के वापस जो है कैसे लाओगे। तो आप लोग जो है क्या करते हैं कि कोई भी फोटो, जैसे कि यहाँ पे कैमरा चालू कर दिया, ठीक है, यहाँ पे कैमरा चालू कर लिया और ये फोटो जो है और ये फोटो जो है यहाँ पे हम खींच दिए। यहाँ पे दो तीन फोटो खींच लेते हैं। देखिए यहाँ पे फोटो जो हम खींच लिए वो सारा फोटो जो है यहाँ पे आ चुका है। अब इसको हम देखेंगे तो यहाँ पे क्या करेंगे कि हम अपना जो है गूगल फोटो चालू करेंगे तो वो सारा फोटो जो है यहाँ पे आ चुका है जो हम खींचे हैं। अब इस फोटो को हम क्या करेंगे, डिलीट जो है यहाँ से कर देंगे। देखिए यहाँ पे हम सारा फोटो जो है डिलीट कर रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे तीनों का तीनों फोटो जो है डिलीट कर दिया। अब यहाँ पे कोई भी फोटो जो है ये यस्टरडे का फोटो है, लेकिन टुडे में जो है अभी कोई भी फोटो जो है नहीं दिख रहा है। अब डिलीट हुए फोटो को जो हम कैसे लाएंगे, ये तो हमेशा के लिए डिलीट हो गया मेरे जो है फ़ोन से। अब उसको लाने के लिए क्या करना होगा, फिर से आपको गूगल फोटो का जो ये फोटो जो ऐप है इसको चालू जो है करना पड़ेगा। उसके बाद देख सकते हो फोटो यहाँ पे नहीं है। अब लाने के लिए क्या करना होगा, कलेक्शन के ऊपर टच करना होगा, बीन के ऊपर टच करना होगा और बीन में देखोगे तो जितना भी डिलीट फोटो अभी तक आप किए हैं वो सारा फोटो जो है आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं जितना भी फोटो हम डिलीट किए वो सारा फोटो जो है यहाँ पे आ चुका है और इस सारे फोटो को जो हम रिकवर जो है करना चाहे तो फिर से कर सकते हैं। अब ये फोटो जो हम डिलीट किए वो फोटो जो है अभी यहाँ पे है। अब इसको री स्टोर करना चाहेंगे तो री स्टोर कर सकते हैं और अगर इसको डिलीट करना चाहेंगे तो डिलीट भी जो है कर सकते हैं। तो इसको री स्टोर कर लिए। अब री स्टोर करने के बाद जो दोस्तों यहाँ पे हम कैमरा चालू करते हैं तो देखिए ये कैमरा ऐप में जो है अभी तक जो है यहाँ पे है जो हम अभी री स्टोर किया है। वही री स्टोर नहीं किया रहता है तो ये डिलीट फोटो जो है हमें नहीं मिलता। तो यहाँ पे हमें जो है delete photo recovery करने का ऑप्शन जो है बीन जो है ऑप्शन जो है बीन फोल्डर है उसके अंदर जो है देखने के मिलता है। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, डिलीट कर देते हैं, हम लोगों को पता भी नहीं चलता है कि हम जो डिलीट फोटो किया है वो कहाँ गया है, ठीक है। तो यहाँ से आप जो भी डिलीट करोगे वो सब जो है आपको जो है यहाँ पे बीन फोल्डर के अंदर जो है आके मिलेगा। कलेक्शन के अंदर जाओगे और बीन फोल्डर खोलोगे तो जो भी डिलीट किए हो वो सारा का सारा फोटो जो है यहाँ पे मिल जाएगा। आप देखोगे तो मेरे फोटो के ऊपर जो है यहाँ पे देख सकते हैं जो गूगल फोटो जो ये हम चालू किया है तो प्रोफाइल आइकन पे टच करोगे तो यहाँ पे हम फोटो सेटिंग में जाते हैं तो हमारे फ़ोन का बैकअप बंद है। बैकअप बंद है फिर भी हम डिलीट फ़ोटो जो है कर दिया है और वहाँ से फ़ोटो जो है हम रिकवर भी जो है कर लिया है। तो बैकअप बंद रहे चाहे चालू रहे उससे मतलब नहीं है। अगर आप गूगल फोटो में आके कोई भी फ़ोटो डिलीट कर देता है तो वो जो है आपका बिन फोल्डर में ही रहेगा और बिन फोल्डर से आप जब चाहे उसको वापस जो है ला सकते हैं। यहाँ पे लिखा रहता है कि तीस दिन या साठ दिन के अंदर जो है डिलीट हो जाएगा, लेकिन वो डिलीट नहीं होता है, वो हमेशा के लिए यहाँ पे रहता है। आप जब चाहे उसको रिकवर जो है अपने फ़ोन में आसानी से कर सकते हैं।